टीवी इंडस्ट्री की ट्वैलेंटेड अभिनेत्रियों में एक नाम शुमार है कृतिका सिंगर का जिन्होंने अपने सीरियल करियर में एक से बढ़कर एक कई सीरियल्स में काम किया है और उन्हीं सीरियल्स के बीच इन्हें कई अभिनेताओं के साथ भी काम करने का मौका मि जहां दोनों ही कलाकार अभिनेतुरी कृतिका सिंगर के साथ अलग-अलग सीरियल्स में नजर आई थे और दोनों की जोड़ी को दशको ने खूब सराहा था यूँ तो दोस्तों इन दोनों अभिनेताओं की जोड़ी कृतिका सिंगर के साथ काफी ज़्यादा पसंद की जाने वाली जोड़ी बनी थी लेकिन अगर हम आपसे ये पूछे हैं कि इन दोनों अभिनेताओं में से सबसे ज़्यादा किसकी जोड़ी को कृतिका के साथ सबसे ज़्यादा पसंद किया गया तो आप ज़रूर confused हो जाएंगे इसलिए आपकी confusion को दूर करने के लिए आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इन ही सारे सवालों का जवाब देने वाले हैं तो फिर चलिए ना दोस्तों देर के सबात की है जल्दी से बिना वक्त गवाई वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले आप अभिनेत्री कृतिका सेंगर और इन दोनों अभिनेताओं के लिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले शुरूबात करते हैं अभिनेत्री गुर्मीत चौधरी से जिन्होंने इनके साथ साल 2012 में जी टीवी पर प्रसारित हुआ पॉपुलर शो पुनर विबाह में काम किया था जहां अभिनेत्री कृतिका सेंगर नियार्थी की भूमिका निभाई थी तो वहीं दूसरी तरफ अभिनीता गुर्मीत चौधरी व्यश की भूमिका निभाते हुए नसर आये थे दोनों ने इस सीरियल में एक पती-पती की भूमिका को काफी खुबसूरती के साथ परदे पर उतारा था जहां दोनों के बीच का प्यार, नुक जोग, मासूमियत ने सभी का दल जीत लिया था और उस समय इस जोड़ी को दर्शक को द्वारा इतना ज्यादा पसंद किया चाता था कि दर्शक इस सीरियल का एक एपिसोड मिस करना नहीं चाहते थे और यहीं वज़ा होती थी कि सीरियल के ओफेर होने के बाद भी दर्शक इस प्यारी सी जोड़ी को एक बार फिर से यानि के दोबारा टीवी पर देखने के लिए डिमांट तक करने लगे थे वहीं अब बात कर लेते हैं अभिने ताश्वरत मलोत्रा के बारे में तो इन्हों ने अभिने तुरी कृतिका सेंगर के साथ कसम तेरे प्यार की सीरियल में कांग किया था जहां अभिनेत रुकृतिका सेंगर ने तनु के भूमी का निभाई थी तो वही दूसरी तरह अभिनेत आश्वारत मलोत्रा रुशी के भूमी का निभाते हुए नसराय थे जहां इनके कॉमिटी से लेकर इनके रुमांटिक अंदाज ने लोगों का खूब दिल जीत लिया था इनके प्यारी से जोडी को दर्शक काफे ज़ादा पसंद करते थे और यही वज़ा रही कि पुनर विवाह सीरियल की तरह ही सीरियल का भी दर्शक एक एपिसोड तक मिस नहीं करते थे आज ये सीरियल भले ही ओफियर हो चुका है लेकिन आज भी इनके जोडी को दर्शक भुला नहीं पाए हैं अब आम तुमें बात करें कि कृतिका सेंगर की जोडी गुर्मीत चौदरी के साथ सबसे ज़्यादा अच्छी लगी थी या फिर शरद मलोतरा के साथ तो इसका जवाब आपको मिल ही गया होगा जी हाँ आफ कोर्स शरद मलोतरा के साथ क्योंकि इस शो में जिस तरह से शरद मलोतरा ने अपनी अदकारी के साथ साथ रोमांटिक स्वाग का तड़का जो लगाया था वो वह कई काबिली तारीफ था तभी तो आज भी दर्शा कि इन दोनों को एक साथ दोबारा से परदे पर देखना चाहते हैं और इसके डिमांड भी करते हैं वल दोस्तों वैसे आपके हिसाब से कृतिका सिंगर के जोड़ी इन दोनों अभी नेताओं में से किसके स्याद जबसे ज़्यादा पॉफेक्ट लगती है आप हमें उसका नाम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं और साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसे ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले